राजस्थान में भाजपा क्लीन स्वीप की हैट्रिक के लिए पूरी तरह आश्वस्त है। दूसरी ओर कांग्रेस इस बार क्लीन स्वीप से बचने का प्रयास कर रही है, लेकिन कांग्रेस के लिए यह बड़ा चुनौती भरा टास्क नजर आ रहा है। सबसे बड़ी वजह कांग्रेस में टिकटों की मारामारी को माना जा रहा है। सूत्रों से खबर है कि एक बार फिर अपने अपने खेमे के नेताओं को टिकट दिलाने के मामले में कांग्रेस के दो दिग्गज नेता आमने सामने हैं और उनमें तगड़ी ठन गई है। बात है पूर्व डिप्टी सीएम सचिन पायलट और कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा की। नमस्कार, मैं हूं विजय वर्मा। आज मैं जो बात करने वाला हूं वो राजस्थान में कांग्रेस के सियासी भविष्य के लिए चुनौती से कम नहीं है, क्योंकि विधानसभा चुनाव के बाद लोकसभा चुनाव में भी कांग्रेस में टिकटों को लेकर ठनी हुई है। इस बार पायलट और डोटासरा आमने सामने हैं। दोनों नेता इसे अपनी प्रतिष्ठा का सवाल बना बैठे हैं, जबकि पूर्व सीएम अशोक गहलोत ने खुद के पैर फिलहाल पीछे कर लिए हैं और वे अपने बेटे वैभव गहलोत के चुनाव प्रचार में जुट गए हैं। या यूं कहें कि सत्ता खोने के बाद गहलोत ने खुद को फिलहाल किनारे कर लिया है। ऐसे में मुख्यमंत्री की दौड़ में रह चुके सचिन पायलट के समर्थक मानने लगे हैं कि आगे जब भी कांग्रेस की सरकार आएगी तो राजस्थान के सीएम तो पायलट ही होंगे, और ऐसा ही कुछ विचार गोविंद सिंह डोटासरा के खेमे के नेताओं का है। लोकसभा चुनाव सर पर हैं और दोनों ही नेताओं में टिकटों की यह अनबन किस दिशा में कांग्रेस को लेकर जाएगी, यह सबसे बड़ा सवाल है। कांग्रेस की पहली सूची में पायलट खेमे के नेताओं के नाम नजर आए थे, तो दूसरी सूची में भी पायलट के एक और समर्थक कुलदीप इंदौरा को टिकट मिल गया और टिकट भी बहुत महत्वपूर्ण जगह श्री गंगानगर हनुमानगढ़ सीट से मिला। इंदौरा पायलट की रैलियों में, सभाओं में अक्सर नजर आते रहे हैं। दूसरी ओर साइलेंट मोड पर बैठे पूर्व सीएम अशोक गहलोत खेमे के सुनील शर्मा को जयपुर शहर से टिकट दिया गया है। बारह झालावाड़ से पूर्व मंत्री प्रमोद जैन भाया की पत्नी उर्मिला जैन भाया को भी टिकट मिल गया है। उधर डोटासरा ने पाली से संगीता बेनीवाल की पैरवा, पैरवी की थी, उनको भी टिकट मिल गया है। अब बात करते हैं जयपुर ग्रामीण की, जहां सबसे बड़ा पेच फंसा हुआ है। यहां अनिल चोपड़ा का नाम चल रहा है। पायलट अनिल चोपड़ा की पैरवी कर रहे हैं। अनिल चोपड़ा पायलट की सभाओं में, रैलियों में अक्सर नजर आए हैं, उनके साथ खड़े रहे हैं हमेशा हर परिस्थिति में। वहीं गोविंद सिंह डोटासरा संदीप चौधरी की पैरवी कर रहे हैं। हालांकि अनिल चोपड़ा संदीप चौधरी पर भारी पड़ रहे हैं, कद भी बड़ा है उनका, क्योंकि अनिल चोपड़ा धरातल पर काम करने वाले नेता रहे हैं। एक और नाम यहां से चल रहा है विद्याधर चौधरी का। दूसरी ओर चौमू से विधायक शिखा मील भी जयपुर ग्रामीण से प्रयास कर रही हैं। वे चाह रही हैं कि लोकसभा चुनाव में भी किस्मत आजमा ली जाए। शिखा मील भी डोटासरा खेमे की ही नेता हैं।
इसके अलावा कुछ और सीटें हैं जहां पेच फंसा हुआ है। अजमेर में पायलट खेमे के शिवप्रकाश गुर्जर टिकट मांग रहे हैं। हालांकि बीजेपी से बागी होकर दमखम से कांग्रेस के टिकट पर चुनाव जीते विकास चौधरी का नाम भी कतार में माना जा रहा है और सबसे प्रबल दावेदार माने जा रहे हैं। डोटासरा भी विकास चौधरी के नाम की पैरवी कर रहे हैं, वे किशनगढ़ से मौजूदा विधायक भी हैं। और देखा जाए तो अजमेर लोकसभा सीट के जातिगत समीकरणों में भी विकास चौधरी फिट बैठ रहे हैं। बात करें सीकर की तो वहां भी हालात कुछ ऐसे ही थे। हालांकि अब कांग्रेस ने यह सीट सीपीएम से गठबंधन के लिए छोड़ दी है, लेकिन फिर भी यहां से सीताराम लांबा का नाम पहले चल रहा था, शिखा मील भी सीकर से ट्राई कर रही थी, वो गोविंद सिंह डोटासरा उनकी यहाँ से भी पैरवी कर रहे थे। इसी तरह राजसमंद सीट पर डोटासरा लक्ष्मण सिंह रावत के लिए और सचिन पायलट कार्तिक चौधरी को टिकट दिलाने को लेकर अड़े हुए हैं। इसके अलावा सुदर्शन रावत का नाम भी चल रहा है। वैसे देखा जाए तो लक्ष्मण सिंह रावत पूर्व मंत्री रहे हैं, वरिष्ठ नेता हैं, कद्दावर नेता हैं, जबकि सचिन पायलट के करीबी कार्तिक चौधरी भी यूथ कांग्रेस से आते हैं और ग्राउंड लेवल पर उन्होंने भी काम किया है। पायलट की जनसंघर्ष यात्रा में वे आगे खड़े रहे हैं। कुल मिलाकर अपने अपने खेमों के नेताओं को टिकट दिलाने दिलाने में कांग्रेसी नेता अड़े हुए हैं। माना यही जा रहा है कि अशोक गहलोत सत्ता से चले गए हैं तो उनकी नहीं चलेगी, उनकी दखल नहीं रहेगी। पायलट समर्थक ऐसा मानते हैं, डोटासरा समर्थक भी ऐसा मान रहे हैं, जबकि पी सी डब्ल्यू सी में गहलोत का बड़ा दखल है, आज भी है। पायलट मजबूत है, लेकिन खबरें ये भी है गहलोत के परामर्श के बगैर आला कमान कोई डिसीजन फाइनल नहीं कर पा रहा है। खैर, अब चर्चा है कि क्या गहलोत के साइडलाइन होने के बाद डोटासरा और पायलट में वर्चस्व की लड़ाई शांत होगी या और आगे बढ़ेगी। अगर ऐसा हो रहा है और ऐसा चलता रहा तो ये कांग्रेस की सेहत के लिए अच्छा नहीं है, या यूं कहिए कि राजस्थान में कांग्रेस के भविष्य के लिए अच्छा बिल्कुल नहीं होगा। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।